कहीं बाहर जाना तो जाना मतलब जो ट्रैवलिंग आता है ना, उससे मुझे डर नहीं लगता, लेकिन सामान पैक करने से डर लगता है। क्यों? देखना चाहते हैं ये स्टोरी देखिए, लेकिन उसके पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। और चलिए देखते हैं three men pack for a trip. बहुत मज़ेदार कहानी होने वाली है। यहाँ पे देखिए जो हमारे राइटर है उन्होंने बहुत बड़ी लिस्ट बना ली है, सब सामान भी नियर मतलब उन्होंने बाहर निकाल के रखा है और अब पैकिंग का काम करने वाले हैं। इवनिंग का टाइम हो गया था और देखिए इवनिंग से अब क्या-क्या होने वाला है। सारी चीज़ें जिसमें भरनी है वो तीन, हाँ एक बड़ी सी बैग है और दो आप थैले के जैसे देख सकते हैं, वो भी उन्होंने विंडो के पास वाला जो टेबल है उसके ऊपर उन्होंने रख दिया है। और तीनों के तीनों उसको देखकर हैरानी से बोल रहे हैं कि चलिए भाई साहब अब सब सामान भरने का टाइम आ गया। तो राइटर ने खुद ही हाथ ऊपर करके बोला है कि देखिए मुझे अच्छे से पैकिंग करना आता है, मैं करता हूँ। और ये बोलते समय वो बहुत ही अपने आप को घमंडी मतलब एलिजिबल समझ रहे थे उसके लिए। तो जॉर्ज और हैरिस जो थे वो लेज़ी चिल्ड्रन के जैसे, लेज़ी मैन के जैसे, वो अपने आप को आराम कुर्सी पे डाल के उन्होंने क्या किया, जो पाइप है, सिगार है, वो मस्त से उसके चुस्के लेने लगे और अपना टेंशन जो है वो हवा में उड़ाने लगे जो स्मोक से। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि राइटर जो है वो अपना काम कर रहा था बहुत अच्छा अच्छा अच्छे से। हाँ, जितनी जितनी चीज़ें उन्हें आवश्यक थी वो पैक बराबर से कर रहा था। एक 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 बैग, एक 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 चीज़ बराबर से बैग में डाल रहा था। तभी हैरिश ने मतलब पूरा बैग भरने के लिए आया तब बोला कि देखो मेरे बूट भी डाल देना। अब जब राइटर ने सब सामान अच्छे से पैक किया था तब नहीं बोल सकते, तो ऐसे आश्चर्य से उसे उसके तरफ देखा। उन्होंने शूज़ लाए और वो जो बूट है वो बैग में भरने की कोशिश कर दी। बाद में उन्होंने बहुत दबा दबा के उस बैग को भरने की कोशिश की। और ये देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बूट को रख दिया उन्होंने, जगह बना ली सबसे पहले और अब यहाँ पे लगा दिया है, बैग पैक कर दिया है। बाद में जब वो बैठ गए तब उन्हें ऐसे लग रहा था कि उन्होंने सब तो सामान पैक कर लिया, लेकिन ब्रश, यस टूथ ब्रश उन्होंने उनका खुद का पैक नहीं किया है। उन्हें याद था उनके फ्रेंड्स का उन्होंने किया, लेकिन खुद के बारे में शायद से भूल गए। तो देखने के लिए उन्होंने क्या किया कि सारी चीज़ें उन्होंने फिर से बाहर निकालना शुरू कर दिया, एक के बाद एक, एक के बाद एक ऐसे। तो नियरली उन्होंने जॉर्ज और हैरिस का मतलब ये सारी चीज़ें निकाल के बाहर रखने का और देखने का अठारह बार हो चुका था ये सारा चीज़ें। और एक दूसरे को वो हैरानी से देख रहे थे कि ये क्या पा, पागलपंती कर रहा है करके, और इनका काम चालू ही था। तभी उन, इन्होंने आइडिया आया और इन्होंने बूट को उल्टा करके उन्होंने हिलाया, तब बूट के अंदर फंसा हुआ जो राइटर का पेस्ट टूथ ब्रश है वो निकल पड़ा। उन्होंने सारी चीज़ें फिर से पैक कर ली। तो ये रात के दस बज के पाँच मिनट हो गए हैं, इवनिंग से लगे हैं और रात के दस बजे ये काम उनका हो गया है। आप देख सकते हैं यहाँ पे। और अब और वो बोल रहे थे हरिस, हरिस तब बोल गया था कि देखो अभी नियरली मतलब बहुत कम टाइम है, बारह घंटे से ज़्यादा हमारा ट्रैवलिंग होने वाला है, तो अब टाइम है, हम लोगों ने आराम करना चाहिए। अब बैग तो राइटर ने पैक की थी और देखिए ये जॉर्ज और हैरिस इन्होंने कुछ नहीं किया और ये आराम करेंगे। तभी इन्होंने देखा कि खाली बैग पैक हो गई है, लेकिन जो उन्हें स्टोव लगेगा, बटर लगेगा, कप्स लगेंगे, केटल्स लगेगी, बॉटल्स लगेगा, टमाटो लगेगा, केक लगेगा, ये सारी चीज़ें तो अभी पैक करना बाकी ही था। ओहो, अब ये बारी किसकी है? राइटर को खुद ही पता था कि वो बहुत अच्छे से कर सकता है, लेकिन यहाँ पे जॉर्ज और ये इन्होंने करना शुरू कर दिया और इसकी शुरुआत उन्होंने कप को तोड़ने के बाद की है। बहुत धड़ाम धड़ाम से आवाज़ आया। राइटर ने बड़ी हैरानी से देखा और अब शुरुआत तो हो गई है। अब क्या-क्या तोड़ा जाता है, क्या-क्या फोड़ा जाता है और कैसे सामान रखे जाएगा, ये भी आपको देखने वाली चीज़ है। हैरिस ने एक के बाद एक, देखिए सामान कैसे रखा है। सबसे नीचे स्ट्रॉबेरी का जाम है, सबसे नीचे उन्होंने टमाटर रख दिए हैं, सबसे नीचे उन्होंने जैम की बॉटल रख दी है और ऊपर धीरे धीरे जिसके वेट ज़्यादा है, बढ़िया है, वो सारी चीज़ें रखना शुरू कर दिया है। देखिए बटर जो है, ये बटर भी वो कैसे रख रहे हैं और आराम से ये पिघल जाएगा और आराम से सारी चीज़ों में मेल्ट हो जाएगा। राइटर ये देख के बहुत नर्वस और वो खुद भी अपने आप को नर्वस फील कर रहे थे। एक के ऊपर एक, एक के ऊपर सारी की सारी चीज़ें रख रहे थे। और हैरानी इस बात की है कि जो बहुत कम वेट वाली चीज़ें थे सब नीचे रखी थी और उसके ऊपर सबसे ज़्यादा वेट वाली चीज़ें वो रख रहे थे, जैसे कि स्टोव है, बॉटल्स है, ये सारी की सारी चीज़ें और पिघलने वाली ये वाली सारी चीज़ें उन्होंने ऊपर रख दी थी, नीचे रख दी थी। अब देखिए कैसे होने वाला है, क्या क्या टूटने वाला है, फूटने वाला है। वो दोनों के दोनों जो है एक दूसरे की तरफ देखने लगे और बोलने लगे, देखो अब ये बटर ही रह गया है, मैंने पूरे ज़िंदगी में ऐसा नहीं देखा था कि ऐसे हो सकता है। तो उन्होंने बटर अभी निकाल दिए। निकालने के बाद कहाँ पे रखे तो केटल, केटल के अंदर उसको डालने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वो जा ही नहीं रहे, जा ही नहीं रहा है। उसने क्या किया, अंदर की चीज़ें मतलब केटल के अंदर जो जो सामान उन्होंने भरा था वो निकालने की कोशिश की और निकालने के लिए बटर जो है सबसे पहले चेयर पे रख दिया और केटल के अंदर की सारी चीज़ें निकालना शुरू कर दिया। तो हैरिस है ना ये देख के वो शर्मिंदा हो गया, वो आके वो चेयर पे बैठ गया। बैठने के बाद अब इतना बड़ा बॉडी उसके ऊपर बैठा है तो वो जो ब्रेड है, सॉरी बटर है, वो उसके पैंट को चिपक गया। चिपकने के बाद अब इधर उधर सारी जगह पे वो ढूंढ रहे हैं कि भाई ब-, मैंने बटर का पॉकेट तो यही चेयर पे रखा था। तो हैरिस के दिमाग में नहीं आ रहा है कि मैं उसके ऊपर ही बैठ गया था, मेरे पैंट को चिपक गया होगा वो।
और ये सारी चीज़ें हैं राइटर जो है वो वहाँ से देख रहा था, लेकिन वो कितने पागल है ये भी तो देखना ज़रूरी था। वो दोनों इधर उधर, जॉर्ज और हैरिस इधर उधर सारे कमरे में ढूंढ रहे थे और ढूँढने के बाद फिर अचानक से जॉर्ज के ध्यान में आया था और वो बोला हाँ अब मुझे याद आ रहा है कि जब मैंने ये चेयर पे रखा था तो ये हैरिस जाके उसके ऊपर बैठ गया था और ये देखो क्या है। तभी हैरिस गोल गोल घूमते हुए बोलता है, क्या क्या, मेरे पीठ पीछे क्या है क्या है क्या है? तभी जॉर्ज उसे बोलता है, देखो भाई, अब बिल्कुल नहीं हिलना है, मैं दिखाता हूँ तुमने क्या किया है। अब हैरिस एक जगह पे स्टैंड हो गया और जॉर्ज उसको घूमते हुए गया और उसके पैंट में लगा हुआ जो बटर का पॉकेट है वो निकाला और बोला, ये क्या है? हाँ तभी वहाँ पे उनके घर का जो कुत्ता है मोंटीमेरी, ये भी वहाँ पे आ गया। अब आपको तो पता है कुत्ते का काम क्या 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 होता है। कुत्ता वहाँ पे बैठ गया, सूंघने लग गया था। अब ये सारी चीज़ें टूट फूट जो गई है, पूरा सामान इधर उधर भर जो दिया है, वो वहाँ पे आराम से बैठ गया, कुछ मिल जाएगा। अब जैसे ही वो कुछ चीज़ें लेने के लिए जैसे ही जॉर्ज हाथ पीछे करता था तो कुत्ता क्या करता था, उसके हाथ को अपने टंग से लिक करता था, चाटता था और चाटने के बाद उसे अच्छा लगता था, जॉर्ज को भी और हैरिस को भी। और फिर ये सारी चीज़ें वही हाथ वो सामान को लगा रहा था। बाद में कुत्ता जो है वो अचानक से अपने आ, उसका लेग जो है जैम की बॉटल का ढक्कन खुल गया, उसके अंदर घुस गया और आप देख सकते हैं उसका क्या क्या हाल हो रहा है बेचारे कुत्ते का। और वो दौड़ना, अब फ्राइंग पैन लेके हैरिस उस कुत्ते को मारने के लिए दौड़ पड़ा और बाकी के यहाँ पे देख सकते हैं कि रात के बारह बज के पन्नास मिनट हो गए हैं, बैग भर के रेडी हो गई है और उसके ऊपर इतना बड़ा हैरिस बैठ गया और बैठने के बाद बोलता है कि इसमें से कोई भी चीज़ें टूटी नहीं होगी। अब देखिए जॉर्ज ने बोला ऑलरेडी सारी की सारी चीज़ें टूट गई है, तू जो बैठ गया है। हैरिस उसके ऊपर बैठने के बाद अंदर की कोई भी चीज़ अच्छी नहीं रहने वाली, ये पता था। अब सारे बोल रहे हैं कि साढ़े बारह बज गए हैं, अब सोने का टाइम आ गया है। बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी थी, मुझे पता है आप लोगों को बहुत पसंद आई है। सुपर थैंक्स का बटन दबाइए। हैप्पी क्रिसमस भैया, सब्सक्राइब कीजिए।